हेलो दोस्तों, आप सभी से बात करेंगे यहाँ पर Stock Market के अपडेट के बारे में। दोस्तों मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा जिससे रिलेटेड दोस्तों आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, खास कर कर Stock Market क्रैश के बारे में। अब यहाँ पर देखिए, आप नॉर्मल तरीके से दोस्तों आप ऑल जो यहाँ पर एरिया देखेंगे, आजू बाजू जो भी यहाँ पर चीज़ें हो रही है उन सभी को आइडेंटिफाई करेंगे। Stock Market से रिलेटेड मैं बता रहा हूँ। और यहाँ पर आप देख लेना दोस्तों, आपको कुछ ऐसे रीज़न देखने को मिलेंगे जिससे एक बात आपको क्लियरली हो जाएगी कि मार्केट में गिरावट का प्रेशर ज़्यादा है। अब यहाँ पर हम जो सिचुएशन और रीज़न वगैरह देखेंगे तो दोस्तों उससे हमें अंदाज़ा आएगा कि यहाँ पर गिरावट कितनी हो सकती है और कहाँ तक मार्केट का प्रेशर दिखाई देता है। वो एक बात हम अंडरस्टैंडिंग करेंगे। और इस गिरावट में मैं आपको एक अच्छी बात बताना चाहूँगा कि आप देखिए मार्केट जैसे भी गिरे दोस्तों, आपको एक बार पूरे पैसे नहीं लगाने हैं। या आपको बात मैं बहुत बार बता चुका हूँ, अभी भी यही कहूँगा कि आपके पास कितने भी पैसे हो, यहाँ पर एक लाख हो, करोड़ों हो, जितना भी रहने दो, आप यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप दोस्तों फर्स्ट सेकंड थर्ड ऐसे स्टेज में आप यहाँ पर निवेश करना। बिल्कुल आपको कह रहा हूँ, इससे बहुत कुछ आपको फायदे मिलेंगे। देखिए यहाँ पर अभी जो Stock Market चल रहा है, बाद में से गिरावट होगी, यहाँ पर सौ पर आ गया कोई शेयर और बाद में से यहाँ पर एक सौ बीस पर चलेगा और बाद में से सडनली गिरकर वो आपको यहाँ पर नब्बे रुपये पर ही मिल गया। तो ये आपको मौका मिलना चाहिए दोस्तों उसका यहाँ पर बेनिफिट लेने का। तो इसलिए आप यहाँ पर एक जो जो फार्मूला आपको बताया है उस पर थोड़ा यहाँ पर आप ज़्यादा बेनिफिट लेने की कोशिश करना। पहली बात दोस्तों, अभी देखिए ऑल जो साइंस है, जो आप कह रहा हूँ सिग्नल जो हमें यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, इंडिकेट जो हो रहे Stock Market के बारे में, वो दोस्तों बता रहे कि अभी मार्केट करीब नेक्स्ट छः महीने तक भी प्रेशर में रह सकता है। अब यहाँ पर देखिए सोचने वाली बात है कि उसके पीछे कोई तगड़े रीज़न तो ज़रूर होंगे, बहुत से रीज़न है दोस्तों। इन्फ्लेशन के बारे में है, यहाँ पर जो अलग-अलग देखिए यहाँ पर वर्ल्ड बैंक के बारे में हम यहाँ पर जैसे देखिए आपको बता दूं, मार्केट में भी जो अलग-अलग प्रेशर तैयार हो रहे हैं, इंडियन मार्केट में हो या आप यहाँ पर यूएस मार्केट में देखेंगे, ज़्यादातर जो भी सिचुएशन वर्ल्ड के लेवल पर, हम यहाँ पर वर्ल्ड एरिया के बारे में बात करें, ग्लोबल एरिया के बारे में बात करें, तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि पूरा यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों जो यूएस मार्केट है उस पर डिपेंड होता है सब कुछ, और वो जैसे सिचुएशन में गुजरता है, हम देखें उसके अंदर तेज़ी रही, वैसा ही दोस्तों इम्पैक्ट हमें इंडियन या यहाँ पर अदर सभी मार्केट पर देखने को मिलता है, क्योंकि वो लीडिंग है पूरे वर्ल्ड में, इसलिए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत से की रिस्क देखने को मिलेंगे, बोलते तो इम्पोर्टेंट, जिसमें दोस्तों अभी जो रूस की और यहाँ पर यूक्रेन की जो सिचुएशन चालू है वो एक है, और यहाँ पर जो बॉन्ड्स के दोस्तों या हम यहाँ पर बात करें जो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे जो रेट है एफडी के वगैरह, ये जो रेट थोड़ा यहाँ पर इंप्रूव होने की जहाँ पर कोशिश हो रही है, उससे क्या हो रहा है, लिक्विडिटी उधर कन्वर्ट हो रही है। गोल्ड के प्राइजेस बढ़ने के पीछे वही रीज़न है दोस्तों कि अभी फिक्स और सेफ जो यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा, खास कर कर जो भी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट होते हैं उसकी तरफ लोग टर्न हो गए। अब देखेंगे मार्केट अभी जैसे जैसे गिर रहा है वैसे वैसे गोल्ड के प्राइसेस बढ़ रहे हैं। मैं आपको चार्ट पैटर्न भी दिखाना चाहूँगा और यहाँ पर आप ऑब्जर्व भी कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर हम वो पहले देख लेते हैं प्राइजेस कैसे बढ़ रहे हैं गोल्ड के, वो मैं आपको दिखा देता हूँ पहले। यहाँ पर आप दोस्तों ऑब्जर्व कर सकते हैं इंडियन रुपीज़ में एक गोल्ड का प्राइस है अभी फ़िलहाल कितना है देखिए इक्यावन हज़ार सात सौ चालीस रुपये पर यहाँ पर दोस्तों दस ग्राम का ये प्राइस है। और बोले तो यहाँ पर हम जो आपको एक ग्राम की बात करूँ दोस्तों यहाँ पर पाँच हज़ार सत्तर रुपये, एक सौ सत्तर रुपये के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है। अब यहाँ पर एक ऑब्जर्वेशन करना आपका, आपको पता चलेगा। मैं थोड़ा आपको यहाँ पर एक महीने का भी चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो देख लीजिए कितना यहाँ पर चल रहा है दोस्तों। ये देख लीजिए जनवरी महीने में पूरा यहाँ पर कितने पर था तो चार हज़ार नौ सौ यहाँ पर सॉरी आप कहूँगा चार हज़ार नौ सौ यहाँ पर हम तीस चालीस रुपये कह सकते हैं। मैं आपको ग्राम के बारे में कह रहा हूँ, एक ग्राम के। अब दस ग्राम की तो बात हो सकती है यहाँ पर forty nine thousand three hundred eighty five rupees पर। तो यहाँ पर आप देख लीजिए कितना अच्छी तरीके दोस्तों अभी फ़िलहाल इम्प्रूव हो गया है। और इसमें यहाँ पर तेज़ी आने के पीछे जैसे Stock Market में गिरावट आना स्टार्ट होता है वैसे ही ये भी परफॉर्म करना स्टार्ट करता है। बोले तो यहाँ पर जो भी पैसा है दोस्तों, लिक्विडिटी जो है वो कन्वर्ट हो जाती है गोल्ड में और फिक्स असेट की तरफ। अब यहाँ पर मैं आपको और कुछ रीज़न बताना चाहूँगा। देखिए एक यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था कमेंट में कि सर जो यहाँ पर पी रेशियो उसके बारे में बताइए, अभी फ़िलहाल जो एनएससी का यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी का जो पी रेशियो वो कैसा चल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं पी रेशियो मैंने आपके आगे प्रेजेंट किया और डेट देखना इसके क्या है, आठ Feb, nine Feb, ten Feb and ये एटीन फेब तक के यहाँ पर डिटेल है। और पी रेशियो दोस्तों तीस तक नहीं गया है। यहाँ पर ये जो इंडिकेटर दोस्तों जो आपको बताना चाहूँगा Stock Market का जो इंडिकेटर होता है ऐसा, तो ये मिडल में है, ना इधर है दोस्तों ना इधर है, मिडल में यहाँ पर परफॉर्म कर रहा है। इसका मतलब है कि अभी मार्केट गिर भी सकता है या तेजी पकड़ सकता है ऐसे सिचुएशन में, क्योंकि देखिए बताया जाता है कि तीस या यहाँ पर हम उससे ऊपर बात करें थर्टी वन के ऊपर ऐसा रहा तो प्रेशर ज़्यादा रहता है गिरावट वाला। अभी फिलहाल दोस्तों यहाँ पर इसका परफॉर्मेंस देख सकते हैं ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री इसी रेंज में परफॉर्म कर रहा है। डॉट यहाँ पर हम देखें दोस्तों तो कोई भी बड़ा यहाँ पर एनएससी के ऊपर प्रेशर दिखाई नहीं देता है। जैसे कि मैं आपको बता दूं यहाँ पर पी रेशियो के हिसाब से बात करें तो यहाँ पर आपको और एक बात बताना चाहूँगा, मार्केट वर्ल्ड लेवल का जैसे परफॉर्म करता है वैसा ही हमें यहाँ पर इन स्टॉक पर भी, बोलते इंडियन कंपनियों पर भी या Stock Market पर भी पूरी बात करें या पूरे जो भी यहाँ पर लीडिंग ब्लू चिप स्टॉक के बारे में बात करें, इन सभी पर आपको दोस्तों देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर यूक्रेन रशिया के बारे में यहाँ पर यूएसए भी अच्छे खासे यहाँ पर आपको बता दो जो न्यूज़ आ रही है कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि हो सके उतना यहाँ पर ऐसे जो वॉर होने से पहले ही थोड़ा यहाँ पर सेटलमेंट हो जाए और यहाँ पर जो भी चीज़ें बात, बातचीत से ही सब कुछ सॉल्व हो जाए। ऐसी सिचुएशन क्रिएट करने के पीछे यूएस भी, क्योंकि देखिए कोई भी कंट्री रहने तो दोस्तों उनका यहाँ पर लॉस ही होता है वॉर में, किसी का ही भला नहीं होता, आप सभी को ये बात पता है। तो हो सके इतना यहाँ पर वर्ल्ड लेवल पर यही कोशिश हो रही है कि ये बात जो है पूरी बातचीत से पूरा सॉल्व हो जाए जो भी यहाँ पर प्रॉब्लम चल रही है। ये क्लोजिंग देख सकते हैं, मैं आपको यूएस मार्केट की दिखा रहा हूँ। ये अठारह तारीख, अठारह फेब की दोस्तों ये क्लोजिंग है और यहाँ पर आप देख लेना इसमें भी आपको गिरावट देखने को मिलेगी कितनी, तो यहाँ पर 232 पॉइंट की। तो यहाँ पर भी दोस्तों एक सिचुएशन क्रिएट है कि जो मार्केट का क्लोजिंग का परफॉर्मेंस है बोलो तो ये निगेटिव है और वैसा ही हमें भी इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगा। इसलिए एक एक पॉइंट को समझना थोड़ा यहाँ पर मेरा एक्सप्लेनेशन कम ज़्यादा हुआ हो, बट मैंने जो चीज़ें बताई है आप उसको समझ सकते हैं दोस्तों। एक एक जो आप पॉइंट को ऑब्जर्व करेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितना ज़्यादा प्रेशर यहाँ पर बनते हुए नजर आ रहा है। तो आपको यहाँ पर पूरी चीज़ें देखकर एक ही बात समझनी कि हाँ मार्केट गिर जाए तो हमें माल उठाना है, और वो भी आपको कहूँगा स्टेप बाय स्टेप, जैसे हम यहाँ पर अपनी इन्वेस्टमेंट लंबे समय के लिए कर रहे हैं तो अच्छे और जो ग्रोथेबल स्टॉक है उनमें ही पैसा लगाना है। कोई अपर सर्किट लोअर सर्किट वाले के पीछे मत भागना, क्योंकि वो कभी भी पलट सकता है और आपको यहाँ पर कभी फंसा सकता है। तो thank you so much, video पसंद आए जरूर यहाँ पर कमेंट में बता देना।